माता पार्वती का कामतिमान श्री मुपतेख कर भोले नाथ आनंदित हो जाते हैं। किन्तु तभी बाता वरण में मृकंडो रशी के पत्मी देवी सुत्पा की करुण पुकार गूंचाती है। देवी सुत्पा को मृकंडो रशी के शिवा राधना तक धैर्य धारन करने के पश्चात महानपुत्त्त की प्राप्ति के वरदान की सफलता पर स्वयम देवी पारवती की रक्षा के लिए भोले नाथ मृकंडो रशी को दर्शन देकर हट्योग से विमुक होने का परामष द होते हैं कि म्रकंडू का पुत्र अलपायू होगा सुतपा निश्चित रहो मैं आ रही हूं मुझे जाने के आग्या दीजे स्वामी सुतपा के पास जा रही हूं देवी हां स्वामी एक मां की वेदना एक मां ही जान सकती है इस्त्री की जीवन में सबसे महत्वपूर्ण होता है मात्रित्व यदि उसका मात्रित्व संकत में पड़ जाए तो इस्त्री का जीवन दुख्य सागर में डूप जाता है एवी इस संसार में मा की हिर्दे में करुणा और मात्रित्व का जो संचार है उसका केंद्र तुम ही ह कि प्राणी तुम्हें जगदंबा के स्वामी बातों में कहीं मारकंडे की प्राण संकट में न पढ़ जाए मुझे जाने की आख्या देवा नहीं देवी वहां जाने से कोई कारिषिद नहीं हो आँद वहां न जाना ही उचित होती एक माँ की वेदना असे हने होती है स्वामा मुझे स्वयाम जाकर उसे अश्वस्त करना ही होगा अन्य था अन्य था क्या देवी अन्य था मार करने के जीवन पर आय संकट से वो पती रदा मांतरत उसे आहथ होकर कहीं नियती को ही शाफित न कर देगा ऐसा कुछ नहीं हो कर देगा घटेगा वही जो विधान है इस सिस्थिती में मैं क्या करूं भोले ना सुतपा की व्यथा से मैं स्वयम बहुत चिंतित हूं मृकंडू दमपती तथा मारकंडी की चिंता हम पर छोड़े राहिमाम राहिमाम रक्षा करो दर्वार रक्षा करो या बात है अमदूत तुम तो मारकंडे के प्राण हरने गये थे उस जबतकारी माय भी मारकंडे के नाम सही मुझे भाय लगने लगा है स्वामी पकवाद ना करो और अपनी बात उस्पष्ट कहो स्वामी जो ही हमारे सही होगी मित्र ने उस माय भी मारकंडे पर यम पाश फेका तो उसके सामने के शिवलिंग से बयाने ज्वाराएं निकली यम पाश ने पलटकर हम परेप्रहार किया पेरा मित्र यम्दूत अभी भी वहां अचेत पड़ा है मुझे विश्वास नहीं होता कि तुम सत्ति कह रहे हो आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि यम्दूत प्राण लिये बिना लोटे हो यह अक्छर से सत्त है स्वामी शांत रहो तुम्हारी पराजय ने यम लोग की परंपरा को कलंकित किया है जिससे हम अधिक चिंतित हैं अब ह हम और माया विम अरगंडे के प्राण हरने जाएंगे सामी आप हम यदि स्रिष्टी के नियमों से खिलवान किया गया तो तीनों लोगों में अरा जक्ता फैल जाएगी प्राणी के मिर्तियों में एक शन का विलम भी स्रिष्टी की विवस्था को अस्थ व्यस्थ कर देगा पाश हम स्वयम जाएंगे जित्रक्त जी मुझे विश्वास नहीं होता कि स्वयम यंदेव भी उस माया भी चमतकारी मारकंडी के प्राण हर पाएंगे दूत निर्त्य से आज तक निर्त्य लोक में जन्न लेने वाला कोई भी बच नहीं पाया है होगा वही जो नियन्ता के इच्छा होगी नारायन नारायन परमपिता अपने पुत्र नारत का प्रणाम स्वीकार करें कहो नारत क्या समाचार लेकर आये समाचार नहीं परमपिता मैं आज प्रार्थना लेकर आया हूं प्रार्थना अवश्य कहो मेरे मानस पुत्र परमपिता निर्दोश बालक मारकंडे की अलपायू के अभिशाप का अंत करके किर्पया आप उसे दीरग आयू का आशिरवात प्रदान करें नहीं नारत नहीं मैं स्वयम ऐसा नहीं कर सकता क्यूं क्यूं परंपिता क्यूं उस निर्दोश निश्पाप बालक पर इतना कुरूर अत्याचार क्यूं परंपिता या अत्याचार नहीं है है परम्पिता है वो बालक मेधावी परमज्यानी तेजस्वी है उसे मिलने के पश्चाथ मुझे उसमें जगत कल्यान की अपूर विजोती के दर्शन हुए परम्पिता इन सब के उप्रांद भी वो नियंता की नियती और विधाता के विधान से अचुता नहीं है किन्तू परम्पिता जगत कल्यान को साक्षी मानकर नियंता की नीती और विधाता का विधान परिवर्तित भी तो हो सकता है ना नहीं नारत नहीं नियंता स्वयम यदि अपने नियमों में परिवर्तन करने लगे तो इस स्रिष्टी में अनर्थ हो जाएगा किन्तु परंपिता जगत कल्यान भी तो नारत जगत कल्यान से भी महतुपून है नियती और विधान क्योंकि विधान के संकट में पढ़ने से ये जगती संकट में पढ़ जाएगा किन्तु परम्पिता नारज तुम परम्जानी हो तुम्हारे लिए कोई भी रहसे रहसे नहीं है मारकंडे के अलपायू उसके पूर जन्द के कर्मों एवं उसके पिता रिकंडू की उसे जन्देने की अनिच्छा का पैणाम है इसलिए उसके माता पिता को फुत्रवयोग रक्षेश नहीं है परम्पिता हम ऐसा भी नहीं कहते नारज भगवान शिव की स्रिष्टी में सब कुछ उनकी इच्छा पर ही निर्भर के स्रिष्टी का हर मार्ग शिव इच्छा से ही संचालित होता है नहीं परम्पिता नहीं स्वयम भगवान भोले नात ने मारकंडे की जीवन रक्षा का मार्ग अवरुद्ध किया है यह तुम क्या कह रहे हो नारत तुम से उनकी लिला समझने में अवश्य कोई भूल हुई है नहीं परम्पिता नहीं भूल का तो कोई प्रश्ण ही नहीं उठता स्वयम भगवान भोले नाथ ने बालक मारकंडे की चर्चा करने पर मुझे आदेश देकर कहा था कि बालक मारकंडे की नियती निर्धारित हो गई है अब उस पर व्यर्थ चर्चा करने का क्या प्रयोजन है नारत जिस प्रकार भगवान शिव अनंत है उसी प्रकार उनकी प्रतेक लिलावी अनंत है उसे समझ लेना हर एक के वश्य में नह प्रतेश्च समस्था हूं और शिवाराद ना करो क्वुट्र वो जो भी करेंगे उसमें अंते तहे जगत का कल्यान छुपा ही होगा अश्युक्त नाम ए बोलेनात मैं नन्नाबा लगूँ आपको प्रसंद करने का महा मंत्र मैं नहीं जानता मेरी पुका सुनो मुझे दर्शन दो मुझे दर्शन दो सुनो प्रसंद करके दोसे के अबता झाले के optimffen टकर बोलेनात मैं उ्लंक मुझे दर्शन वाया के ब दुर्शन दोमके प्रश्त मैं हमरूई आपको जा Giftूश 들어 कि अबता प्रसंद के चामाइबस मुझे जानता जीवन क्या है, प्रित्यू क्या है, मुझे को नहीं ये जाए जीवन क्या है, प्रित्यू क्या है, मुझे को नहीं ये जाए मार कंडे, पुत्र मार कंडे, कहा हो तुम मार कंडे, कहा हो तुम? मेरी पुकार ही, कर्म है मेरा, कर्म है शिव का खूज़ कर्म दर्म का मार मरी शिव है, कर्म दर्म का मार मरी शिव है, शिव करता शिव कार, शिव करता शिव कार, शिव करता शिव कार, शिव करता शिव कार, शिव कार, शिव करता शिव कार, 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 श जिसके साथ, शिक है जिसके साथ जीवन क्या है, प्रित्यू क्या है, और शुको नहीं ये ज्याद महाँ चले गए, मार के गए, बोले ना, रक्षा करें रिट्यू का भर उसे सताए, प्यारा लगता जिसको जीवन मिट जाते उसकी हर जिन्दा, जो घरता शिवन चिन्दा है जो घरता शिवन चिन्दा है, हर सौपार के का आद है उस पे, जिस पे शिवन चाहा, जिस पे शिवन चाहा जीवन क्या है, प्रित्यू क्या है, कुछ को नहीं क्या क्या है क्या है क्या है क्या नित्यू क्या प्रभुतयाने ऑन्यातरब के अब तो दर्शुन मुझ को देदो अंक आरब करना हो जिसकावो जीवर मुझ को आदेदा जीवर मुझ को देदो अपने इसमल मेबारक की दिंती सुन लोगा दिंती सुन लोगा जीवर क्या है प्रत्यू क्या है मुझ को नहीं है क्या कितना क्यातने दर्शल चाहू आपके बोले ना दर्शल बोले ना दर्शल बोले ना दर्शल बोले ना आपके बोले ना प्रहार करने वाले बालक मार करने पर प्रहार करने का तुम्हारा साहत कैसे हुआ इस बालक ने शिवलिंग को हिदे से लगाकर हमारी शर्ण दी शर्णागत की रक्षा करना हमारा कदव्य है क्या तुम इस सत्य को नहीं जानते कि तुम मात्रकाल हो किन्तु हम महाकाल है झालक तुम झालक बदक्क्तू